हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee and welcome to EdYoda's Hindi YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to make resume for your first job, या अगर आप फ्रेशर है तो आपको resume कैसे बनाना है। And this is the part five of the video series. दोस्तों, अगर आप पार्ट वन से फोर तक नहीं देखा है आपने, या अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड वीडियो को पूरा देखिए, अगर थोड़ा सा भी यूजफुल लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। अगर आप हमारे hundred percent Asia job opportunity program के बारे में जानना चाहते हैं तो Website लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड इसके बारे में मैं और डिटेल में बात करूंगा at the end of this video, so stay tuned. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अभी तक हमको आइडिया मिल गया है resume बनाना क्या है, बहुत सारे सेक्शंस हमने ऑलरेडी देख लिया है। अभी हम आते हैं Extracurricular Activities पर। तो आपने Extracurricular Activities में पार्ट लिया है, बट आपको अभी आइडिया नहीं है कि इसको लिखना कैसे है resume में, इसको कैसे हम अपने एडवांटेज में यूज करेंगे। तो Extracurricular Activities एक अच्छा पॉइंट हो जाता है दोस्तों, क्योंकि उससे आपका कुछ स्किल्स रहता है रियल लाइफ जो आप अपने resume में डाल सकते हैं। हम स्टार्ट करेंगे फ्यू एग्जाम्पल से, ताकि आपको क्लियर कट आइडिया मिल जाए कि अगर आपका ऐसा करिकुलर Extracurricular Activity में आपने पार्ट लिया है तो आप कैसे स्किल्स ऐड कर सकते हैं। नंबर वन, सपोज आपने किसी फॉरेन लैंग्वेज पढ़ा है, तो आजकल स्कूल्स में, कॉलेजेस में आपने देखा होगा कि थर्ड लैंग्वेज या सेकेंड लैंग्वेज में भी हम कोई डिफरेंट लैंग्वेज पढ़ते हैं, कोई डिफरेंट फॉरेन लैंग्वेज जैसे स्पेनिश हो गया या कुछ और, तो फिर आप इसको मेंशन कर सकते हैं कि आप डिफरेंट लैंग्वेज पढ़ा है एंड लैंग्वेज से आप क्या-क्या स्किल्स दिखा सकते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। तो जो स्किल्स आप दिखा सकते हैं वो है communication skills, hard work, cultural awareness, interest in self development. Communication skills कैसे? क्योंकि आपको किसी के साथ कम्युनिकेट करना है, क्योंकि आपने लैंग्वेज पढ़ा है, तो ये आपके कम्युनिकेशन स्किल्स को दिखाता है कि आप थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट देके कम्युनिकेशन स्किल्स को आपने इंप्रूव किया है। सेकेंड, हार्ड वर्क। अभी किसी भी लैंग्वेज को लर्न करने के लिए आपको टाइम स्पेंड करना है, आपको सीखना है, जिसमें हार्ड वर्क लगता है, which is what you can highlight in your resume. Third, cultural awareness. जब आप किसी लैंग्वेज के बारे में पढ़ते हैं तो वहां के लोगों के बारे में, वहां के कल्चर के बारे में आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलता है, which is what makes you more culturally aware. Fourth, interest in self development. इसका मतलब क्या है? आप अपने आप को इंप्रूव करना चाहते हैं, किसी ने आपको बोला नहीं बट आपने सिर्फ वो लैंग्वेज लिया जो थोड़ा अलग था एंड उसको आपने सीखा, तो आपका डेवलपमेंट होता है, आपने खुद से एक नया चीज सीखा, तो Interest in self development. Second example, आपने किसी स्टूडेंट काउंसिल या किसी ग्रुप में काम किया है, ठीक है। अभी ये चीज आप बहुत अच्छे से इसके बारे में मेंशन कर सकते हैं, क्योंकि स्टूडेंट काउंसिल में काम करना, किसी को मतलब हेल्प करना प्रॉब्लम में, ये एक बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है। एंड जब आप ऐसा कोई भी टीम में काम करते हैं तो आप बहुत सारे स्किल्स इसके बारे में हाईलाइट कर सकते हैं, जैसे लीडरशिप स्किल्स। अभी अगर आपने टीम में लीडर के तरह थे तो आप अपने कैसे लीडरशिप दिखाया इसके बारे में आप बात कर सकते हैं एंड ऑल्सो resume में लिख सकते हैं। टीम वर्क, अभी कोई भी स्टूडेंट काउंसिल में बहुत लोग होते हैं, आपको डिफरेंट लोगों के साथ कोऑर्डिनेट करना पड़ता है, तो आपको टीम वर्क का स्किल डेफिनेटली ऑटोमेटिकली आप सीख जाते हैं। थर्ड, कोलैबोरेशन। अभी जब भी आप टीम में काम कर रहे हैं तो आप किसी चीज में अच्छे होंगे, कोई और किसी और चीज में अच्छा होगा, तो आपको कोलैबोरेट करके काम करना है, तो वो भी एक स्किल आप मेंशन कर सकते हैं resume में। तो ऐसे ही कुछ और स्किल्स आप मेंशन कर सकते हैं, जैसे organisational skills, problem solving, event planning, fund raising experience, critical thinking skills, decision making, time management, creative thinking skills, hard work, business skills, active listening skills. Third example, sports. अभी ये बहुत पॉपुलर है क्योंकि आपने किसी स्पोर्ट्स में पार्ट लिया होगा, अपने कॉलेज के किसी टीम में रहेंगे, तो स्पोर्ट्स ऐसा एक चीज है दोस्तों जिससे आप बहुत कुछ एक्स्ट्रा सीखते हैं जो आप मेंशन कर सकते हैं। तो क्या-क्या चीज आप स्किल्स मेंशन कर सकते हैं अगर आप किसी स्पोर्ट में पार्टिसिपेट करते थे, तो जो स्किल्स है वो है team work, dedication, time management, work ethic, self improvement, communication, leadership अगर आप किसी टीम के कैप्टन थे। फोर्थ एग्जाम्पल, अगर आप किसी क्लब या सोसाइटी का पार्ट थे तो फिर एक तो हो जाता है कि आप स्किल्स, मतलब आपका स्किल्स दिखा सकते हैं लोगों, लोगों को, एंड ऑल्सो दूसरों से बहुत कुछ सीखते हैं क्योंकि आप टीम में काम करते हैं। तो अगर आपने किसी सोसाइटी या क्लब में पार्ट लिया है तो आप क्या स्किल्स मेंशन कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। Team work, time management, communication, hard skills या सॉफ्ट स्किल्स जो भी स्पेसिफिक है उस क्लब के रिलेटेड, ये सब आप मेंशन कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट, अभी कुछ कुछ इवेंट्स होता है कॉलेज में, स्कूल में, जहां आप पार्टिसिपेट करते हैं, मतलब आप वॉलंटियरिंग करते हैं। इसमें कोई भी आपको पे नहीं करता, बट एक इवेंट होता है और उसमें आप वॉलंटियरिंग वर्क करते हैं। अभी इस वॉलंटियरिंग वर्क में भी आप बहुत कुछ सीखते हैं जो स्किल्स आप मेंशन करते हैं, जैसे motivation, self starter attitude, team work, organisational skills, work ethic.
तो यही कंप्लीट इंफॉर्मेशन था दोस्तों। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा तो एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पे रहे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन में दबा दीजिए ना। Also follow us on Instagram at the rate EdYoda, E D Y O D A. अभी हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं हमारे 100% assured Job Opportunity Program के बारे में। तो ये है क्या? So based on the program that you select, पहले हम आपको ट्रेन करते हैं एंड उसके बाद हम आपको कनेक्ट करते हैं टू आवर hiring partners, जहां आप सैलरी पैकेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं बिटवीन 4 टू 12 लैक्स पर एनम। अगर आप और डिटेल्स जानना चाहते हैं इस प्रोग्राम के बारे में तो website link and contact number आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।